Hi traders, this is Gurpreet Singh here. So once again welcome back to our channel CPR Price Action Trading CPR by Guru. So आज मैं आपके साथ एक अपना एक ऐसा गुरु मंत्र या फिर एक ऐसा स्ट्रेटजी शेयर करने वाला हूँ जो मैंने अपनी लाइफ में अपनाई और मेरी Trading में काफ़ी चेंजेस आ गए। और मतलब आप ये बोल सकते हैं कि उस स्ट्रेटजी को अपनाने के बाद मैं प्रॉफिटेबल होना शुरू हो गया। देखिए, मैं आपको एक चीज़ कहूँगा, भले ही आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं है तो ये चीज़ आप अपना के देखिए तो आप डेफिनेटली, मैं आपको कहता हूँ कि इसको एक महीना कर लीजिए, मतलब 30 दिन इस चीज़ को, इस स्ट्रेटजी को आप अप्लाई कर लीजिए और 31वें दिन आप आके इस वीडियो के नीचे कमेंट कर देना कि वाकई ये स्ट्रेटजी ने आपको फ़ायदा दिया है कि नहीं दिया। अब इस स्ट्रेटजी समझिए, मान के चलिए आप एक ऑप्शन बायर हैं और एक ऑप्शन ट्रेडर हैं, मान के चलिए आपकी एक्यूरेसी 65% है, मतलब मीन 100 में से आप आपके 65 ट्रेड सही जाते हैं और 45 ट्रेड आपके गलत जाते हैं, समझ लीजिए। तो आपको ऐसा क्या रूल अपनाना है कि आप ईजिली प्रॉफिटेबल हो सकते हैं। देखिए, मैं अगर आपको बताऊं ना, अगर मैं अपनी जर्नी बताऊं तो मैं 6 लाख से और 7 लाख के कैपिटल के साथ मैं ट्रेड करता था, ऑप्शन बाइंग करता था, और मैं इतना स्ट्रगल करता था कि मैं जो मैं लॉस करता था वो तो अलग है, मतलब कि मैं अपने महीने की ब्रोकरेज ब्रोकरेज भी नहीं निकाल पाता था। मैं इतना स्ट्रगल करता था पैसा बनाने के लिए कि मैं अपनी ब्रोकरेज ही निकाल पाऊँ। लॉस तो बहुत दूर रह गया, मतलब कि जो मैंने ट्रेड करके जो चार्जेस दिए जब मेरी ब्रोकरेज के, मैं वही नहीं महीने पे निकाल पाता था। मतलब कि आप देखो, मैं 5-6 लाख की कैपिटल से आप मान के चलो कि महीने का 10,000 भी नहीं निकाल पाता था, ठीक है। लेकिन एक आज एक ऐसा दिन है, मैं अपनी कैपिटल का 10% डेली निकालता हूँ। ऐसा कोई दिन नहीं कि मैंने जब 10% नहीं निकाला, ठीक है। लॉस भी होते हैं बीच में। आ, अगर मैं आपको इस महीने की बात करूँ तो इस महीने में मेरे टोटल चार लॉस चार लॉस हुए हैं अभी तक। मतलब 4 दिन मैंने अभी आ, 4 Trading सेशन में मुझे लॉस हुआ है, लगभग अट्ठारह Trading सेशन हो गए हैं, 18 से मुझे 4 दिन लॉस है, ठीक है, और 14 दिन मुझे प्रॉफिट है। आप एक्यूरेसी देख लीजिए भी कितनी एक्यूरेसी होगी। और मैं रेगुलर बेसिस पे Trading करता हूँ। अभी मैं आपको बताता हूँ कि मेरी लाइफ में कैसे चेंज आया कि मैं अभी डेली अपनी कैपिटल का 10% निकाल रहा हूँ, ठीक है। सबसे पहली चीज़, सबसे पहला रूल जो मैंने फॉलो किया, मैंने अपनी कैपिटल को श्रिंक किया। श्रिंक मतलब कि अभी जहाँ पे मैं पहले 6 लाख 7 लाख कैपिटल से ट्रेड करता था, अब मैं 6 लाख 7 लाख की कैपिटल से ट्रेड नहीं करता। अभी मैं ट्रेड करता हूँ 50,000 से 60,000 की कैपिटल से ट्रेड। सिंपल सिंपल रूल है, मैं 50,000 से 60,000 की कैपिटल में ट्रेड करता हूँ। और ये जो कैपिटल मैं यूज़ करता हूँ, मैं दो अकाउंट में यूज़ करता हूँ, ठीक है। मतलब कि मैं दो अकाउंट में रेगुलर बेसिस पे ट्रेड करता हूँ और इस 60,000 को भी मैंने दो अकाउंट में डिवाइड कर रखा है। रीज़न क्या है कि क्योंकि आए दिन कुछ ना कुछ किसी ना किसी ब्रोकर में ग्लिच आता रहता है, ठीक है। तो अभी मैं आपको अपना Trading स्टाइल बताता हूँ कि आप देखिए, मैं 10% ईजिली निकाल लेता हूँ।
मतलब कि मैं अगर आपको अपनी डेली प्रॉफिट की बात करूँ तो मेरा एवरेज प्रॉफिट 6000 से 7000 डेली कहीं नहीं गया। 6-7 हज़ार मैं बड़ी ईजिली बिना स्ट्रगल के मार्केट से बना लेता हूँ, बिना किसी स्ट्रगल के। कई बार मुझे 10,000 भी बन जाता है। और अगर मैं बात करूँ तो पिछले फ्राइडे तो मैंने अपना चालीस हज़ार के मैं कैपिटल से मैं ट्रेड करता हूँ, मैंने चालीस हज़ार का कैपिटल को डबल किया है। कई एक दिन ऐसा भी महीने में आ जाता है कि मार्केट ट्रेंडिंग होता है तो उसमें कैपिटल डबल भी होता है, ठीक है। लेकिन मैंने ऐसा क्या रूल फॉलो किया, मैं आपको वो रूल बताने जा रहा हूँ। देखिए, मान के चलिए मैंने रूल क्या फॉलो किया है, मैं रूल मैंने ये फॉलो किया है कि मैं max to max bank Nifty में ज़्यादातर साथ ट्रेड करता हूँ। मैं बैंक निफ्टी की बात कर रहा हूँ, मैं बैंक निफ्टी में मैक्स टू मैक्स चार लॉट से ऊपर ट्रेड नहीं करता, ठीक है। मेरा ये फिक्स है, चार लॉट से ऊपर मैं बैंक निफ्टी में ट्रेड नहीं करता और मैं आईटीएम ऑप्शन में ट्रेड करना प्रेफर करता हूँ। मतलब कि मेरा जो प्रीमियम रहता है वो 400 से 450 के प्रीमियम में मैं ट्रेड करता हूँ। चलो अभी तो कहना ही क्या, अभी तो प्रीमियम बहुत हाई है, जैसे 500-600 रुपये में प्रीमियम ज़्यादा, तो अभी भी मैं मैक्स टू मैक्स दो या तीन लॉट में ट्रेड करता हूँ। और कई बार मैं ओटीएम में ट्रेड करता हूँ। कई बार जैसे मुझे पता है कि अभी मोमेंटम आने वाला, तो मैं यही चीज़ मैं ओटीएम में ट्रेड कर लेता हूँ, तो उसमें मुझे चार लॉट मिल जाते हैं। इस तरीके से मैं ट्रेड करता हूँ। तो आप देखो इसमें इन्वेस्टमेंट कितनी लगी, ठीक है। तो आप ये समझो कि इसमें इन्वेस्टमेंट कितनी लगी। अगर मान के चलिए अगर अपन कैलकुलेट भी करें तो आप ऑलमोस्ट लगा लो कि 25 से तीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, ठीक है, 25 से तीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, ठीक है। और ये मैं क्या करूँगा, मैं ये चारों लॉट जो मैं लूँगा ना, मैं एक अकाउंट में नहीं लूँगा। मैं क्या करूँगा, दो लॉट एक अकाउंट में मारूंगा, दो लॉट एक अकाउंट में मारूंगा। टोटल मेरे को चार लॉट से ही ट्रेड करना है, ठीक है। और इसमें मेरा टारगेट क्या होता है, मेरा डेली का जो टारगेट होता है, मुझे कैप्चर करने हैं बैंक निफ्टी में हंड्रेड पॉइंट्स। मतलब कि मेरा जो डेली का जो एवरेज प्रॉफिट है, मुझे हर हालत में जो निकालना है वो है साठ हज़ार, ठीक है। देना कितना है, ये मेरा निकालने की क्षमता है, मेरे को इतना निकालना ही निकालना है। और मुझे देना कितना है, कितने ऊपर मैं दूंगा नहीं, मैं तीन हज़ार से ऊपर एक रुपया भी मार्केट में नहीं दूंगा, ये मेरा फिक्स है, ठीक है। मेरा क्या हो गया, लॉट भी फिक्स हो गए, चार लॉट फिक्स हो गए, प्रॉफिट भी मेरा फिक्स है, इसके ऊपर मुझे मिल गया, ये मेरा प्रॉफिट बन गया, तो मैं क्या करूँगा, Trading बंद कर दूंगा। या फिर उसके बाद फिर मैं क्या करता हूँ, एक लॉट में ही ट्रेड करता हूँ, क्योंकि मेरे पास मेरा प्रॉफिट है, तो इस प्रॉफिट को मैं रिवर्स रिजर्व कर रखने के लिए मैं क्या करता हूँ, फिर उसके बाद अगर मेरे को सही अपॉर्चुनिटी मिलता है तो मैं एक लॉट या मैक्स टू मैक्स दो लॉट में ट्रेड करता हूँ, मतलब बिल्कुल क्वांटिटी को श्रिंक कर देता हूँ, ठीक है जी। उसके बाद दूसरी चीज़ है, दी कि मैं सिर्फ इतना ही जाऊँगा मार्केट में, ये मेरा फिक्स है, कि मैं तीन हज़ार से ऊपर लॉस नहीं लूँगा एक दिन में। अगर ये लॉस हो गया तो सिस्टम बंद, अगर प्रॉफिट हो गया तो मैं कोशिश करूँगा सिस्टम को बंद कर दूँ। हाँ, अगर कोई, कई बार क्या होता है, जैसे मैं लाइव Trading करता हूँ तो ग्रुप में, तो कई बार क्या होता है कि Trading हो जाता है, ऑब्वियसली हो जाता है, तो उसमें एक आधा ट्रेड हो जाता है, तो मैं वो फिर एक लॉट या दो लॉट में ट्रेड करता हूँ, ठीक है। अभी देखिए मैंने क्या किया, अपनी लॉट साइज़ को फिक्स किया, अपने टारगेट को भी फिक्स कर दिया, अपने लॉस को भी फिक्स कर दिया कि टारगेट की दे, वैसे देखो तो कोई सीमा नहीं है ना। एक चीज़ मैं और कहूँगा कि मैं कई बार जैसे एक्सपायरी दिन होता है, जैसे एक्सपायरी दिन होता है, जैसे पिछले फ्राइडे को एक्सपायरी था, तो उस एक्सपायरी में मैं दस लॉट में भी ट्रेड करता हूँ, पंद्रह लॉट में भी ट्रेड कर लेता हूँ। पंद्रह लॉट में ट्रेड करता हूँ या दस लॉट में, जब भी मैं दस लॉट में ट्रेड करूँगा तो उस टाइम मैं ओ टी एम में ट्रेड करता हूँ। ओ टी एम में मैं क्या स्ट्रेटजी अपनाता हूँ, ओ टी एम में मैं जो मेरा Trading स्टाइल है, मैं actually basically I am a momentum trader. जब यानी कि ब्रेकआउट होता है, जब मोमेंटम होता है, तभी मैं अपनी एंट्री करता हूँ। तो उस केस में जैसे मान के चलिए मैंने कोई ओ टी एम पकड़ा, तो ओ टी एम में जब तक वो मोमेंटम, जैसे मान के चलो मार्केट ऊपर जा रहा है, कैंडल्स बैक टू बैक बनते जा रहे हैं ग्रीन, ठीक है, तो मैं तब तक उस ओ टी एम स्ट्राइक में बैठूंगा जब तक वो ट्रेंड चल रहा है। अगर एक भी कैंडल रेड बना और उस अगले रेड कैंडल का लो निकला तो मैं वहाँ पे ओ टी एम से अपना ट्रेड में एग्जिट कर दूंगा, ठीक है। देखो मैंने हर एक चीज़ के लिए अपना एक दायरा बना रखा है, उस दायरे को मैंने फिक्स कर रखा है, इसलिए मैं रेगुलरली प्रॉफिटेबल। मैं यही चाहूँ कहूँगा, देखो अगर आपकी एक्यूरेसी सिक्सटी फाइव परसेंट है ना, तब भी आप प्रॉफिटेबल हो सकते हो। निकालने कितने हमें डेली के सौ पॉइंट, कितने लॉट में निकालने हैं? चार लॉट में, ठीक है जी। चार लॉट में सौ पॉइंट निकालो तो मतलब छः हज़ार हो गया। देने कितने? तीन हज़ार देने। अभी ये आपके ऊपर डिपेंड है कि आप तीन हज़ार चाहे तो एक ट्रेड में भी लॉस कर सकते हो, हो सकता है कि आप दो ट्रेड में भी लॉस कर सकते हो, ठीक है। अभी कुछ लोग यहाँ पे कमेंट करेंगे, बोलेंगे कि तीन हज़ार तो लॉस एक ही ट्रेड में हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है। मैं आपको अगर बोलता हूँ कि अगर आपका एंट्री बिल्कुल सटीक है ना, एकदम बिल्कुल सही जगह से जहाँ से बाइंग होना चाहिए वहाँ पे बाइंग हुआ, तो मैं कहता हूँ मार्केट आपके एसएल के तरफ कभी नहीं आएगा। एसएल के तरफ मार्केट तब आता है जब आपका बाइंग महंगा हो, आपका बाइंग प्राइस महंगा हो, तो आपका ऑटोमेटिकली एसएल हिट हो जाएगा। तीस पॉइंट का एसएल बैंक निफ्टी में कुछ मायने रखता है। अभी जैसा सिनेरियो चल रहा है तो ऐसी अभी के सिनेरियो में तो सौ सौ पॉइंट बैंक निफ्टी का पता नहीं चलता कि कैंडल नीचे मारते हैं, प्रीमियम डीके करते तो सौ पॉइंट ईजिली हिट हो जाते हैं। लेकिन नॉर्मल में मैं आपको बताऊँ तो मैं तीस पॉइंट से ऊपर या पैंतीस पॉइंट से ऊपर कभी मार्केट में एसएल नहीं देता बैंक निफ्टी में, ठीक है। टारगेट मेरा हंड्रेड पॉइंट होता है, ठीक है। कई बार मुझे एक सिंगल ट्रेड में भी मुझे हंड्रेड पॉइंट मिल जाते हैं। जैसे मैंने कल एक ट्रेड पोस्ट किया था तो मुझे एक सिंगल ट्रेड में दो सौ पॉइंट मिल गए। बताओ, मैं तो एक्सपेक्ट कर रहा था हंड्रेड पॉइंट मेरे मिल गए दो सौ पॉइंट, ठीक है। तो कई बार ऐसा भी होता है, ठीक है। लेकिन फिक्स है, मतलब कि इसमें मेरा लॉस फिक्स है, मैं तीन हज़ार से ऊपर नहीं दूंगा, भले वो मुझे एक ट्रेड में हो जाए, भले ही दो ट्रेड में हो जाए, बस ये मेरा फिक्स है, जब आप ये भी ये गुरु मंत्र को फॉलो करेंगे, जब आप ये स्ट्रेटजी को फॉलो करेंगे, मैं कहता हूँ आपको कोई दुनिया की ताकत प्रॉफिट करने से नहीं रोक सकती। भले आप कोई भी सेटअप फॉलो करिए, आप अपने ना रिस्क को मैनेज करिए, ठीक है। मैं कहता हूँ अगर आपको प्रॉफिटेबल होना, आप कंटिन्यूसली मान के चलो ये स्ट्रेटजी को फॉलो करते हो, डेली आप छः हज़ार बना रहे हो, डेली आप छः हज़ार बना रहे हो, ठीक है, बीस ट्रेडिंग सेशन है तो महीना कितना हो गया, एक लाख बीस हज़ार हो गया, ठीक है, एक लाख बीस हज़ार हो गया। तो आप इसमें मान के चलो कुछ दिन आपका लॉस हुआ तो आप मान के चलो इसमें मोटा मोटा चालीस हज़ार निकाल दो। तो मुझे आप ये बजाओ बताओ कि अस्सी हज़ार आपको घर पे बैठे बैठे कौन देता है? हाँ, ऐसी कौन सी जॉब है, ऐसी कौन सी नौकरी आपको घर पे बैठे बैठे अस्सी हज़ार, ठीक है, अस्सी eighty thousand is not a small amount, ठीक है। किसी की ये पूरे साल की इनकम हो सकती है, किसी की एक दिन की भी इनकम हो सकती है, किसी की पूरे महीने की भी इनकम हो सकती है। मैं वही चीज़ बोल रहा हूँ कि eighty thousand is a not a small amount, बहुत बड़ा अमाउंट है, ठीक है। धीरे धीरे मैं कहता हूँ यही रूल को फॉलो करो, आप एक साल इसी रूल के साथ ट्रेड करो, ठीक है। जब आप एक साल इस रूल से सस्टेन कर जाओ और रेगुलर पैसा बना सकते हो, छः हज़ार डेली का निकाल सकते हो, तो दूसरे साल आप क्या करो, क्वांटिटी बढ़ा दो। जहाँ पे आप चार लॉट में ट्रेड करते हैं वहाँ पे छः लॉट कर दो या आठ लॉट कर दो, उसका डबल कर दो, ठीक है। और उसके हिसाब से आपका रिस्क भी बढ़ जाएगा, यानी कि आपका अभी का टारगेट क्या होगा, बारह हज़ार आपका टारगेट होगा, लॉस कितना होगा, छः हज़ार का लॉस होगा। इस साइकिल में चलो, मैं कहता हूँ आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। मैं आपको अपना अगर जर्नी बताऊँ ना, तो मैं पाँच सौ रुपये के लिए भी मैंने ट्रेड किया, मतलब दिन का मेरे को पाँच सौ भी मिल जाए ना, I am more than happy. धीरे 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 पाँच हज़ार पाँच सौ को करते करते अभी मैं छः हज़ार, सात हज़ार, दस हज़ार मैंने अपनी लाइफ में बोल रहा हूँ कि अभी जो मैंने आ, बोल रहा हूँ कि मैंने आ, पिछले हफ्ते कैपिटल मैंने एक दिन में चालीस हज़ार बनाए, forty thousand not small amount for me. कभी देखो किसी दिन मेरे लिए पाँच सौ रुपये निकालना भी मुश्किल था। मैं बोलता रहा हूँ कि मैं दिन में छः सात लाख की कैपिटल से ट्रेड करता, मेरे लिए महीने की दस हज़ार ब्रोकरेज ही निकल जाना मेरे लिए वो निकालना मुश्किल था। आज मैं एक दिन में पाँच हज़ार छः हज़ार बना रहा हूँ, तो वो क्यों? क्योंकि मैंने अपनी क्वांटिटी को श्रिंक किया, अपने सेटअप को फॉलो किया, अपने रूल बनाए। मैं कहता हूँ आप फिक्स क्वांटिटी के साथ ट्रेड करो, आपको कभी लॉस नहीं होगा। फिक्स क्वांटिटी के साथ ट्रेड करो, फिक्स टारगेट लो, फिक्स लॉस लो, आप बहुत जल्द बहुत लंबा सर्वाइव करोगे। और मार्केट में मार्केट में अगर टिके रहना तो आपको मार्केट में बने रहना पड़ेगा, आपको सीखते रहना पड़ेगा। सीखते रहने के लिए आपको आपको प्रॉफिट सॉरी अपनी क्वांटिटी को श्रिंक करना पड़ेगा, अपने लॉसेस को मैनेज करना पड़ेगा, ठीक है। मैं अभी आपको दिखाता हूँ मेरा इस महीने में, देखिए अभी आज का दिन भी मेरा ग्रीन है, मैं आपको दिखाता हूँ। अभी मैंने अपने लाइव ट्रेडिंग ग्रुप में मैंने डाला था, सुबह ही डाला था। आ, अब देख लीजिए, ये देख लीजिए, ये मेरा चौबीस है ना, देख लीजिए, सॉरी मैं एक बार क्लियर कर दूँ, ये देख लीजिए। अब ये देख लीजिए मेरे कितने दिन रेड हैं इस जनवरी के महीने में। मैंने अभी ये पब्लिकली पोस्ट नहीं किया क्योंकि मैं वेट कर रहा हूँ, आज का दिन भी मेरा प्रॉफिट का, कल का दिन भी प्रॉफिट में, और ये पूरा हो जाए तो मैं फिर पूरा पोस्ट करूँगा। देख लीजिए कितने दिन लॉस में। तो ये चीज़ें लॉस होता है, ऐसा नहीं कि मुझे लॉस नहीं होता। देखो मैंने दिन में जो ट्रेड लिए थे मैंने सारे पोस्ट किए हैं, ठीक है। आप देख लो कोई भी ट्रेड मेरा तीन लॉट चार लॉट से ऊपर नहीं है। आप ये देख लीजिए चार लॉट, मेरा जो भी ना ट्रेड फिक्स है, दो लॉट में किया क्योंकि मुझे प्रॉफिट हो गया था। देखो दो लॉट में, चार लॉट में, ठीक है, तीन लॉट में, अब कोई भी मेरा ट्रेड पकड़ेंगे तीन लॉट में है, ठीक है। और ये जो लॉट लेके ये ओटीएम में था, देखो मैंने शुरू में बोला कि मैं ओटीएम दस लॉट में भी ट्रेड करता हूँ, पंद्रह लॉट में भी ट्रेड करता हूँ। मैंने अपने रिस्क को मैनेज कर दिया, फिक्स कर। देखो अब मुझे बताओ कि दस हज़ार का प्रॉफिट थोड़ा होता है क्या छोटी कैपिटल? मैंने इस दिन कैपिटल डबल किया, देख लो, आ, ये फ्राइडे के प्रॉफिट है, इस दिन मैंने फोर्टी थाउजेंड का प्रॉफिट किया। I think this is not a small amount एक ऑप्शन बायर के लिए। अगर आप इस मेंटेलिटी से ट्रेड करोगे कि आपको पैसा रेगुलर बेसिस पे आता रहे, भले ही थोड़ा है लेकिन रेगुलर बेसिस पे आए, तो आप एक अच्छे प्रॉफिटेबल बन जाओगे और आपकी साइकोलॉजी भी सही रहेगी, आपका माइंडसेट भी रहे, सही रहेगा और आप लंबा मार्केट में टिक पाओगे और प्रॉफिटेबल भी हो जाओगे। मैं यही कहता हूँ कि आप इस रूल को फॉलो करिए कंटिन्यूसली, धीरे धीरे अपने हिसाब से। मैं जैसे मैंने अपने लिए कोई रूल बनाया, सेम एज it is आप भी अपने लिए कोई रूल बनाइए और वो रूल को पर्टिकुलरली रोज़ फॉलो करिए। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो की मदद से आप कुछ ना कुछ समझे होंगे। Trading करना एक अलग चीज़ है, मेन बात है साइकोलॉजी की कि हमें अपने रिस्क को मैं कितना लॉस दे सकता हूँ। मार्केट में देने की कोई लिमिट नहीं, मार्केट में लेने की भी कोई लिमिट नहीं, मतलब कितना मर्जी प्रॉफिट आ सकता है, कितना मर्जी लॉस आपको हो सकता है, लेकिन आपको तय करना पड़ेगा मैं कितना लेके जा सकता हूँ मार्केट को, कितना दे के जा सकता हूँ, वो आपको तय करना पड़ेगा। चलिए नमस्कार, शुक्रिया, मिलते अगली वीडियो में।